आप सभी का स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल भारत अग्रिटेक पे आज हमारी कंपनी में डॉक्टर चंद्रशेखर जी आये है जो उड़पी में उनका बहुत बड़ा काम है तो मैं डॉक्टर साब को यह रिक्वेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा आपका इंट्रोडक् में अनामया चिकित्साले नाम का एक आयरवेद का हॉस्पिटल चलाता हूं और अनामया हर्बल्स नाम का एक हर्प्स का आयरवेदिक हर्प्स का आयरवेदिक जड़ी बूटियों का आयरवेदिक जो सीर्स होते हैं उसका भी व्यापार करता हूं और मेरे पास आयरवेद का Seeds का Oil निकानने के लिए लकडी का गाना भी है और Iron का गाना भी है जिसमें मैं Oil निकलता हूँ मैं हमेशा medicinal Oil Preparation में बहुत इंट्रेस्ट रखता हूँ जैसे अजुआइन का ऐल होता है जैसा भिलावा का ओल होता है जैसा मालकंगनी का ओल होता है जैसा पूदिना का आयल होता है जो क्या करता था मैं दो तरिके से निकाल निक निकालता था एक तो mechanical pressing method था दूसरे वाला होता था essential oil के लिए हम steam करके steam का extraction करके steam को distillation करके distillation के उपर जो होता है ना oil उसको निकालकर मैं oil separate करके में यूज़ करता था वो बहुत तकलिफ और टाइम टेकिंग प्रोसेस था बट जो मैंने आज अजवाइन का ऑईल भारत अग्रिटक का जो मिशन है उसमें निकाला ना वो बहुत आसन तरीके से आईल आया कोई दिक्कत ही नहीं हुआ कि मेरे पास थोड़ा सा डौट था कि आयेगा या नहीं बट इसी तरीके से आया और दूसरा यह है कि में जो आयल का गाना में जो लकड़ी का गाना हो नहीं तो आयन का गाना हो उसमें जो आयल निकलता है उसमें हमके लिए बैंडिंग मेटिरियल और थोड़ा सा वाटर भी डालना पड़ेगा जब हम वाटर ड हàiडोजीनेशन भी होता है और ऑक्सिडिशन भी होता है आइल का ख्वालिटी बहुत खराब हो जाता है जब ऑक्सिडिशन होके रांसिफड आइल हम कंंजूम करते है वो तक एह हमारा तंदृस्थ के लिए हमारा स्वास्थ के लिए बहुत तकलिफ पहुचाता है इस दिये लकडी का घाना का जो आईल है, आपको यूज करने का है, तो आप धूप में रखे, आक्सिडेशन हुआ है या नहीं हुआ है, इसको समझ कर बाद में आईल यूज कर सकते हैं, बट बारत अग्रेटर का जो मिशिन है, उसमें आईन वाटर डालने का ज़रूरत ही नहीं है, ड आऑ, साफ लवर का सफ लवर का तॉयल में निकलता हूं, उसमें भी हम गुट डालना पड़ेगा और उसके साथ वाटर पर डालना पड़ेगा नहीं तो आईल ने निकलेगा उसमें, जब हम दूसरा क्वालीटि का मिक्स करेंगे, तो अविसलिन प्रूज का क्वालीटी त जाद रहे हैं, एक बोल्ड प्रेस मशिन में, आज जो इनकी ऐल प्रोसेस चल्डवा है, चुस्की जीओ सी आ रही है, पांच कुलों में आजवायन में करीबन आथा लिटर के आवेल नेकल शाड़ा रगा थाए और आवेसे सब्सक्राइब नियाल है जो मैंने आज अजवाइंका अविल मैंने निकला है ए बहुत बढ़िया क्वालिटिक आई जिसमें वाटर कंटेंट ही नहीं बहुत सारा और water content निकल चुका है कुछ भी नहीं है और direct oil मेरे पास है इसलिए मैं बहुत impress हुआ हूँ इस मेशिन से कि हम बहुत सारे आयरवेद का जो medicinal value का जो seeds होते हैं उसका भी oil हम इस मेशिन से easy तरीके से निकल सकते हैं सर अभी जो आपने बोला कि लकडी घानी में निकलने वाला जो तेल है उसमें जो water content रहता है वो निकालना चाहिए otherwise वो रैंसिफिकेशन होता है वो अगर वैसा ही अगर consume किया क्योंकि आज की date में बहुत सारे लकडी घाने वाले हैं जिनको प्रोसेस मालूम नहीं है यह उसमें से moisture कैसे निकाला जाए बहुत सारे लोग directly उसको फ्लेम पे चला देते है और उसमें से जो moisture निकल जाएगा वो निकल जाएगा पुराने जमाने में धूप में रखते थे ताकि कम temperature में उसका जो moisture है वो निकल जाए बट अभी जो बहुत सारे लोगों के पास time भी नहीं है कुछ लोग flame पे डालते हैं और कुछ लोग with moisture वैसे ही pack करके देते हैं तो उससे health को क्या problem आ सकता है अभी जी समझें सेर कि एक बार oil का oxidation हो गया तो उसका जो chemical formula होता है वो change हो जाता है अभी समझो कि आपके पास एक नारियल का आपी समझो कि आपका एक पास pama oil है पाम oil जब हम hydrogenation नहीं तो oxygenation करते हैं वो वनस्पती में बदल जाता है जब एक oil वनस्पती में बदल लिया तो वही वनस्पती हम खाते हैं तो हमारा नस्प में घुसके वहाँ पर arteriosclerosis नहीं तो ethrosclerosis नम का कि उसका जो नस्प का caliber होता है उसका अंदर ये चिपके उसका caliber को कम करके coronary artery diseases नहीं तो paralysis ये सब होने का संभावना ज्यादा होता है इसलिए oxidized oil को मत यूज़ करिए वनस्पती का मतलब है जो वेजी टेबल डालडा जिसे हम जानते हैं मशूर है तो वह डालडा को ही वनस्पती शुद्ध भाशा में तेल कहा जाता है सर अभी इसमें जो oil निकला है उसका temperature या कैसा आपको क्या लगा मैंने जब ये अजवाइन का oil निकाला तो oil को touch करके देखा है वो बिल्कुल भी hot नहीं था just room temperature में था और जो oil निकला हुआ है उसका smell भी बहुत अच्छा है टेस्ट तो आप पुछे मत बहुत अच्छा है एक drop देने से हमको पता लगेगा कि ये अजवाइन का oil है इसलिए taste में भी कुछ भी फरक नहीं हुआ है smell में भी कुछ फरक नहीं हुआ है जैसे original अजवाइन का oil मिलेगा ऐसे ही अजवाइन का oil मिल चुका है thank you sir for your review जो इस machine को आपने उड़पी से आके याने इतनी दूर से आके sir ने इसको चेक किया चेक करने का कारण भी था कि उनको जो परेशानी थी उसका solution उनको इस machine से मिलेगा या नहीं मिलेगा ये देखने के लिए sir आये थे sir ने ये machine देखा उससे निकले वाला जो oil है उसका भी review आपने भी सुना आप सभी को जिन जिन लोगों को ये machine चेक करनी है या इसमें से निकलने वाला जो oil है उसका temperature चेक करना है हम request करेंगे कि आप जरूर भारत अगरी टेक जो लातूर या माइडीसी में होँआरी company है वहां आके जरूर आप चेक कीजिए quality चेक कीजिए confirm कीजिए अगर आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि नए नए जो वी में और भी एक बात करना चाहता हूं Чाहता हूं कि मैं जब यह और पर आया कुछ शीर्स एक्सप्रिमेंट के लिए नहीं ला था हमको ले के मार्केट में खरीद के ला रहे और हम परीमेंट करने के लिए लएक मोका दे दिया कि वह उसमें पताँ चले कि किए आपका sportive कितना बहुत अच्छा है आप इतना दूर से आये है आपको अजवाइन वहां से लाना अगर रह भी गया तो इतना दूर तक आप आये तो उतना तो हम हमारी तरफ से जरूर कर सकता है बट थैंक यू फो यू और रिवियो थैंक्स अलोट थैंक यू